I P L दो हज़ार बाईस का सभी क्रिकेट प्रेमियों को इंतज़ार है। हालांकि कोरोना महामारी को देखते हुए यह बड़ा सवाल बना हुआ है कि आईपीएल का आयोजन कहां किया जाएगा। पहले BCCI ने कहा था कि भारत में ही आईपीएल होगा, फिर सिर्फ महाराष्ट्र में पूरा आयोजन कराने की प्लानिंग सामने आई। दोबारा दुबई में होने की भी खबर सामने आई। इसके बाद दक्षिण अफ्रीका और श्रीलंका में आयोजन कराने पर भी विचार हुआ। हालांकि अंत में BCCI के सूत्रों ने दावा किया कि मुंबई के वानखेड़े स्टेडियम और डी वाई पाटिल स्टेडियम में आयोजन किया जाएगा। पुणे के पास स्थित महाराष्ट्र क्रिकेट एसोसिएशन के स्टेडियम में भी मैच कराए जाएंगे। इन्हीं तीनों स्टेडियम में पूरा आईपीएल आयोजित हो जाएगा। अब कुछ मीडिया रिपोर्ट्स में दावा किया गया है कि इन तीन मैदानों पर सिर्फ लीग मैच होंगे। BCCI एक नई प्लानिंग कर रहा है। इसके तहत मुंबई में लीग मैच होंगे, जबकि प्लेऑफ और फाइनल मैच दूसरे स्थान पर होंगे। ये कहाँ होंगे हम आपको बताएंगे, लेकिन इससे पहले ये समझ लें कि आखिर बार बार प्लानिंग चेंज क्यों हो रही है। दरअसल इतनी प्लानिंग पिछले अनुभव को देखते हुए हो रही है। आईपीएल दो हज़ार इक्कीस का आयोजन भारत में ही शुरू हुआ था। कोरोना के कारण इसे बीच में रोकना पड़ा। ऐसे में शंकाएं सामने आने लगी कि आईपीएल हो पाएगा या नहीं। हालांकि कुछ महीनों बाद आईपीएल के बचे हुए मैच दुबई में कराए गए, यानी आधा आईपीएल भारत में हुआ और आधा आईपीएल दुबई में। इसके बाद सवाल उठने लगे कि आईपीएल दो हज़ार बाईस का आयोजन कहाँ होगा। कुछ हफ्तों पहले BCCI के सचिव जय शाह ने मीडिया के सामने आकर कहा था कि आईपीएल दो हज़ार बाईस का आयोजन भारत में ही होगा। इसके लिए BCCI योजना भी बनाने लगी, लेकिन कोरोना के केस अब फिर तेजी से बढ़ रहे हैं। ऐसे में मीडिया सूत्रों ने दावा किया था कि पूरा आईपीएल सिर्फ महाराष्ट्र में ही आयोजित किया जा सकता है। इस बीच मीडिया रिपोर्ट्स में यह दावा किया गया कि BCCI श्रीलंका या दक्षिण अफ्रीका में से किसी एक देश में आईपीएल कराने पर विचार कर रहा है। अब BCCI के सूत्रों ने कहा है कि सिर्फ कोरोना केस अनकंट्रोल होने की स्थिति में आईपीएल भारत से बाहर होगा। फिलहाल ऐसी स्थिति नहीं दिख रही है। अब लीग मैच मुंबई के मैदानों पर और प्लेऑफ मैच अहमदाबाद में कराने पर विचार हो रहा है। अभी तक अहमदाबाद का नाम प्लानिंग में नहीं था, लेकिन अब इसे वेन्यू में शामिल किया जा रहा है। पहली बार आईपीएल की प्लानिंग में गुजरात का नाम सामने आया है। गुजरात के अहमदाबाद या किसी अन्य मैदान को भी शामिल करके उस पर प्लेऑफ मैच और फाइनल मैच कराए जा सकते हैं। हालांकि BCCI की अंतिम मोहर लगनी या औपचारिक ऐलान होना अभी बाकी है।
यह ऐलान कब तक होगा और कैसे होगा, यह देखने वाली बात है। इस वीडियो में फ़िलहाल इतना ही। जल्द ही नई वीडियो लेकर आपके सामने फिर आएंगे। हमारा ये वीडियो आपको कैसा लगा ये कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। और हाँ, जाने से पहले सबसे ज़रूरी बात, हमारे चैनल NN Sports को सब्सक्राइब करना न भूलें। इसी के साथ स्क्रीन पर दिख रहा बेल आइकन भी प्रेस कर दें, जिससे हमारी नई नई वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।